Hi friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोग को ऐसा एक flower pot बनाना सिखाऊँगी, वो भी बहुत ही आसानी से और बहुत ही लो कॉस्ट में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हमें क्या चाहिए? ऑयल कैन चाहिए। ऐसा ऐसा सबके घर में रिक्वायर्ड होता है और हम लोग को ऑयल कैन चाहिए और ऐसा कॉटन का क्लॉथ, आप कोई भी क्लॉथ ले सकते हो कॉटन का, लेकिन ज़्यादा सही रहता है। और फिर आपको क्या करना है, फेविकोल एंड वाटर का पेस्ट बना के एकदम बढ़िया से उस पर क्या कर लेना है, ऑयल कैन पर पूरा लगा देना है, अच्छे तरीके से लगा देना है। फिर लगाने के बाद देखिए जो कपड़ा है आपके पास उसे बढ़िया तरीके से एकदम प्लेन करके एकदम अच्छे से चिपकाना है। प्लेन करने के लिए आप पेंसिल का यूज़ कर सकते हो या फिर कोई भी स्टिक का जो रोल हो तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और जिस प्रोसेस से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ वैसे ही आप लोग करना, ऐसे ये बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। और फिर आगे की वीडियो में देखना कि इस flower pot को कैसे बनाते हैं, जो कि बहुत ही प्यारा लगता है। सो फ्रेंड्स देखिए, अब हम लोगों ने चिपका लिया है तो नीचे थोड़ा सा हिस्सा बच गया था तो हम लोग नीचे भी चिपका देंगे। क्या करना है, पहले फेविकॉल लगा देना है और कपड़े को पेस्ट कर देना है। फिर कपड़े को पेस्ट करने के बाद उसके ऊपर फिर से ब्रश चला देना है, तो ये और बढ़िया हो जाएगा। और जहाँ पे फेविकोल नहीं लगा है वहाँ पे बढ़िया तरीके से आपको अच्छी तरीके से एकदम लगा देना है, तो ये और बढ़िया हो जाएगा। और जहाँ पे खाली जगह बची है वहाँ पे भी आपको क्या करना है, पूरी जगह आपको लगा देना है। तो आप लोग जब इसके ऊपर लगाओगे प्लास्टर ऑफ पेरिस तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो ऐसे कपड़ा चिपका के अगर आप लगाओगे तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और फिर अंदर से चिपकाने के लिए अपनी फिंगर का यूज़ करना। और अब देखो ऐसे हम लोग को पूरा फेविकॉल लगा देना है, पूरा जितना मोटा आपका कपड़ा है उतना ही आपको हिसाब से लगाना है फेविकोल, और लगाने के बाद चिपका देना है। फिर चिपकाने के बाद आपको एक दिन के लिए इसे रख देना है सूखने के लिए, क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लगता है इसको सूखने में, इसीलिए हम लोग इसको एक दिन के लिए रख देंगे सूखने के लिए, या फिर आप एट आवर्स भी वेट कर सकते हो, तो ये और अच्छा हो जाएगा। तो इसे सूखने के लिए रख देना है। फिर क्या करना है, ये है प्लास्टर ऑफ पेरिस। जितना आपको रिकॉर्ड है, जितना बड़ा आपका ऑयल कैन है उतना बड़ा आप ऐसे कर सकते, जितना लेना है आपको उतना ले सकते हो। और प्लास्टर ऑफ़ पेरिस लेने के बाद आपको क्या करना है, यह है फेविकॉल। फेविकॉल को वन से दो, वन टू टू स्पून आपको क्या करना है, ले लेना है। और फिर बढ़िया से एकदम उसमें डाल के प्लास्टर ऑफ़ पेरिस के पाउडर में आपको इसे मिक्स कर देना है। पर एक बात, हम लोग को पानी चाहिए, फेविकॉल चाहिए और प्लास्टर ऑफ़ पेरिस चाहिए। जित इसका एक अच्छा और थिक थोड़ा घोल बन बन जाए तो आप लोग जब लगाओगे तो ये और अच्छा हो जाएगा। फिर हम लोगों ने मिक्स कर दिया इसको बढ़िया तरीके से। देखिए ये कितना थिक है, इसीलिए आपको थिक ही बनाना है। फिर ऐसा करने के बाद आपको क्या करना है, जो कपड़ा ऑयल कैन था जिस पर हम लोगों ने कपड़ा लगाया था वो एकदम बढ़िया तरीके से सूख चुका है। और अब हमें क्या करना है, जो प्लास्टर ऑफ़ पेरिस है उस उसका जो पेस्ट है उसको हम लोग को ऑयल कैन पर लगा देना है। एक बात, आप कोई भी डिब्बा ले सकते हो, चाहे ऑयल कैन चाहे कोई भी, आप बॉटल भी यूज़ कर सकते हो इस प्रोसेस को करने में, लेकिन ऑयल कैन ज़्यादा सही रहता है। फिर ऐसे लगाने के बाद आपको अपनी फिंगर से स्प्रेड कर देना है एकदम बढ़िया तरीके से, तो ये बहुत ही अच्छा हो जाएगा। फिर क्या करना है, पीछे के हिस्से, नीचे के हिस्से को आपको क्या करना है, एक स्पून से प्लेन कर देना है, या फिर आप फिंगर की हेल्प से भी कर सकते हो। और अब क्या करना है, आपको लेना है एक पेपर, कोई भी पेपर ले सकते हैं, और उस पर हम लोग को इसको रख देना है। और फिर रखने के बाद क्या करेंगे, अंदर से भी हम लोग को प्लास्टर ऑफ पेरिस लगा देना है, पूरा नहीं, अंदर के हिस्से को, जैसे अभी मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगी। ओके, देखिए इस ब्रश की हेल्प से एक ऐसे लगा देना है, पूरा अंदर नहीं लगाना है, जहाँ जहाँ तक हमारा कपड़ा है वहाँ तक हम लोग को लगाना है। ओके, ऐसे लगाने के बाद आपको बढ़िया से एकदम लगा देना है ब्रश की हेल्प से, ताकि लगे कि ये flower pot ख़रीदा हुआ है। और अगर आप इस flower pot को बनाओगे तो आपका घर बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत ही सुंदर दिखेगा। फिर आपको क्या करना है, ब्रश की हेल्प से इसे प्लेन कर देना है। कैसे करना है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो हम लोगों ने घोल बनाया था उसमें थोड़ा ज़्यादा पानी मिला के हम लोग को उसको थोड़ा वाटर टाइप का बना लेना है और फिर ब्रश से स्प्रेड स्प्रेड कर देना है। फिर इसे ऐसे रख देंगे। फिर क्या करना है, हम लोग को इस पर डिज़ाइन बनाना है। ये जहाँ जहाँ आपका प्लेन अभी नहीं हुआ है वहाँ वहाँ तक आपको और प्लेन कर देना है। देखिए जैसे वहाँ पे थोड़ा उभड़ा हुआ था तो अच्छा नहीं लग रहा था, तो हम लोगों ने क्या किया, ब्रश की हेल्प से हम लोगों ने उसे और प्लेन कर दिया। और अब क्या देख देखिए, आपको थोड़ा सा इसका फिर से थिक पेस्ट बना के आपको ऐसे ब्रश की हेल्प ब्रश की हेल्प से ऐसे डिज़ाइन बना देना है। देखिए, आप डिज़ाइन बना दोगे तो ये बहुत ही अच्छा और सुंदर हो जाएगा और आपके गार्डन आपका गार्डन भी बहुत ही प्यारा लगेगा। तो आप सोच रहे होगे स्टार्टिंग मैंने स्टार्टिंग में तो मैंने अलग टाइप का दिखाया था ले, लेकिन अब यहाँ पे अलग टाइप का दिखा रहे हैं। तो आप आगे की वीडियो में देखना कि क्या होता है। और ऐसे आप डिज़ाइन बना सकते हो जो कि बहुत ही अच्छा लगेगा। और क्या करना है आपको, देखिए ऐसे पूरा बना लेना है और फिर सूखने के लिए रख देना है। देखिए जैसे मैंने बताया था कि आप ऐसा भी बना सकते हो चाहे दूसरा भी। तो अब इसे हम लोग सूखने देंगे और फिर पेंट कर देंगे। तो पेंट करने के बाद हम लोग को ऐसा मिलेगा, ये बहुत ही सुंदर लगेगा। इसके अंदर हम लोग प्लांट लगा देंगे और आपको जो भी चाहिए स्टाइल आप वैसा भी बना सकते हो। Okay bye.
Thanks for watching.